हेलो साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल Examgarh में। साथियों, आज हम नदियों के विषय पे आज ये हमारा चौथा वीडियो होगा जिसपे हम चर्चा करेंगे। साथियों, आइए हम अपने अगले पहले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। जैसे कि इसमें लिखा गया है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? जिन साथियों ने कल का वीडियो देखा होगा या वे लोग इस प्रश्न के उत्तर आसानी से दे सकते हैं। जैसे कि पहला प्रश्न हमारा है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो हम जानते हैं कि हमारे प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी गोदावरी है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारतीय क्षेत्र में नहीं है? दूसरा प्रश्न हमारा है, वह कौन सी नदी है जिसका उद्गम भारत से नहीं हुआ है? तो पहला विकल्प हमारा है गोदावरी, विकल्प नंबर बी हमारा है झेलम, विकल्प नंबर सी हमारा है रावी और विकल्प नंबर डी हमारा है घाघरा। तो इसमें हमारा विकल्प नंबर डी सही हो जाएगा, घाघरा नदी, जो कि दक्षिणी तिब्बत यानी कि तिब्बत से निकली, तिब्बत में निकली हुई है, वो भी मानसरोवर झील के पास से। घाघरा नदी हमारी मानसरोवर झील के पास से निकली हुई है और मानसरोवर झील हमारा तिब्बत में है। घाघरा नदी को नेपाल में, घाघरा नदी को नेपाल में कर्णाली नाम से जानते हैं। घाघरा नदी को नेपाल में कर्णाली नाम से जानते हैं। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न भी हमारा इसी टाइप का है कि निम्नलिखित में से वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारतीय क्षेत्र में नहीं है? फिर से आपके सामने चार विकल्प हैं, महानदी, ब्रह्मपुत्र, रावी और चिनाब। इसमें हमारा विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, ब्रह्मपुत्र, यानी कि ब्रह्मपुत्र हमारी भारत में उद्गम नहीं हुआ है, यह हिमालय से निकली हुई है। कहाँ से निकली हुई है? हिमालय से, हिमालय से निकली हुई है। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित नदियों में से किसका उद्गम भारत में नहीं है? यह भी प्रश्न उसी टाइप का है, लेकिन इस प्रश्न के भी विकल्प अलग-अलग दिए गए हैं। तो पहला विकल्प हमारा है सतलज, विकल्प नंबर बी हमारा है रावी, विकल्प नंबर सी है चेनाब, विकल्प नंबर डी है ब्यास। तो साथियों, इसमें हमारा विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि सतलज नदी का उद्गम भारत से नहीं हुआ है, यह कैलाश पर्वत से निकली हुई नदी है। सतलज नदी जो हमारी है यह कैलाश पर्वत से निकली हुई है। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में नर्मदा नदी के संबंध में सभी सही हैं सिवाय, यानी कि इसमें से नर्मदा नदी के संबंध में तीन विकल्प सही हैं, लेकिन इसमें एक विकल्प जो है वह गलत है। तो पहला विकल्प साथियों हमारा है, यह अमरकंटक के निकट से निकलती है। विकल्प नंबर बी हमारा है, इसके किनारे प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर है। और विकल्प नंबर सी हमारा है, यह मार्बल रॉक्स के समूह के बीच में बहती है। इस नदी पर प्रसिद्ध सरदार सरोवर बांध बनाया गया है। इसमें से आपको एक दो विकल्प क्लियर ही होंगे। जैसे कि हमने आपको बताया है कि नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बांध बनाया गया है, यह अमरकंटक पहाड़ी से निकलती है। अब हमें दो विकल्प में कंफ्यूजन होगी, यह मार्बल रॉक्स के समूह के बीच से बहती है, तो यह भी विकल्प सही है, यानी कि विकल्प नंबर ए यह अमरकंटक पहाड़ी से निकलती है, यह भी सही है। विकल्प नंबर सी यह मार्बल रॉक्स के समूह के बीच से बहती है, यह भी सही है। विकल्प नंबर डी हमारा यह नदी पर प्रसिद्ध सरदार सरोवर बांध बनाया है, कि यह भी सही है। इसमें विकल्प नंबर सी हमारे इस प्रश्न का उत्तर जो है वह विकल्प नंबर बी होगा, क्योंकि इसके किनारे प्रसिद्ध कालेश्वर मंदिर नहीं है। ठीक है, इसके किनारे महाकालेश्वर मंदिर नहीं है और यही हमसे पूछा गया है, इसीलिए विकल्प नंबर बी हमारा सही हो जाएगा इस प्रश्न में। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है? इसमें पूछा गया हमसे कृष्णा की कौन सी सहायक नदी नहीं है। तो विकल्प नंबर ए हमारा तुंगभद्रा, विकल्प नंबर बी हमारा है मालप्रभा, विकल्प नंबर सी हमारा है घाट प्रभा और विकल्प नंबर डी है हमारा अमरावती। इसमें से तुंगभद्रा, मालप्रभा और घाट प्रभा कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं। अमरावती नदी हमारी कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
लूनी नदी किसमें गिरती है? तो हमसे पूछा गया है लूनी नदी कहाँ पे जाकर गिरती है या कहाँ पर मिलती है? तो गंगा मुहाना में, विकल्प नंबर बी है केरल का समुद्री तट, और विकल्प नंबर सी है हमारा कच्छ का रण, और विकल्प नंबर डी हमारा है गोदावरी का मुहाना। तो इसमें हमारा विकल्प नंबर सी सही होगा, यानी कि लूनी नदी जो है हमारी वो कच्छ के रण में जाके गिरती है या कच्छ के रण में जाके मिल जाती है। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। नर्मदा नदी का अधिकांश भाग भारत के किस राज्य में बहता है? यानी कि नर्मदा नदी जो हमारी है वह सबसे अधिक किस राज्य में बहती है? तो हमारा पहला विकल्प है विकल्प नंबर ए गुजरात, विकल्प नंबर बी महाराष्ट्र, विकल्प नंबर सी मध्य प्रदेश और विकल्प नंबर डी हमारा है राजस्थान। तो इसमें हमारा विकल्प नंबर सी सही होगा, यानी कि मध्य प्रदेश में हमारी नर्मदा नदी सबसे अधिक लंबाई में बहती है। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत में डेल्टा बनाने वाली नदियाँ हैं। हमसे यह प्रश्न पूछा गया है कि भारत में इन विकल्पों में से कौन-कौन सी ऐसी नदियाँ हैं जो डेल्टा बनाती हैं। तो गंग पहला विकल्प हमारा यानी कि विकल्प नंबर ए हमारा है गंगा, महानदी, नर्मदा। विकल्प नंबर बी हमारा है कृष्णा, गंगा, तापी और विकल्प नंबर सी हमारा है कावेरी, गंगा और महानदी। विकल्प नंबर डी है हमारा नर्मदा, तापी और कृष्णा। तो इसमें हमारा विकल्प नंबर सी सही होगा, यानी कि कावेरी, गंगा और महानदी जो है हमारी यह डेल्टा बनाती हैं, यानी कि इन नदियों से हमारे डेल्टा का निर्माण होता है। अब हम साथियों अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न हमारा है, कहाँ भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा बन जाती है? यानी कि कहाँ पर हमारी भागीरथी नदी और अलकनंदा नदी आपस में मिलकर गंगा नदी के नाम से जानी जाती हैं। यह प्रश्न बहुत ही आसान है। आशा करता हूँ यह प्रश्न आप सभी लोगों को आसानी से आ भी रहा होगा। यदि आ रहा हो तो आप लोग इसका कमेंट बॉक्स में उत्तर देंगे। और आइए हम अपने विकल्प पर चर्चा करते हैं। विकल्प नंबर ए हमारा है कर्ण प्रयाग, विकल्प नंबर बी हमारा देवप्रयाग, विकल्प नंबर सी हमारा है रुद्रप्रयाग और विकल्प नंबर डी हमारा गंगोत्री। तो हम जानते हैं भागीरथी और अलकनंदा नदी हमारी देवप्रयाग में आके मिलती हैं, यानी कि विकल्प नंबर जो बी हमारा है वही सही हो जाएगा। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
अरावली पर्वत श्रृंखला निम्नलिखित नदी प्राणी प्रणाली में द्विविभाजित होती है। अरावली पर्वत श्रृंखला जो है किस नदी प्रणाली में दो भागों में विभाजित होती है? तो विकल्प नंबर ए हमारा है चंबल और सरस्वती नदी के नदी प्रणाली में, या चंबल और साबरमती नदी में, या नर्मदा और बनास नदी, या फिर चौथा विकल्प जो है विकल्प नंबर डी हमारा लूनी और बनास नदी। तो इसमें हमारा विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, यानी कि चंबल और साबरमती नदी जो हमारी हैं यह अरावली पर्वत श्रृंखला को दो भागों में विभाजित करती है। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, सिंधु नदी का उद्गम स्थल है। सिंधु नदी हमारी कहाँ से निकली हुई है? विकल्प नंबर ए हमारा है रोहतांग दर्रा, विकल्प नंबर बी हमारा है शेषनाग झील से, विकल्प नंबर सी हमारा है मानसरोवर झील से, और विकल्प नंबर डी है मफसतुंग हिमानी, मफसातुंग हिमानी से। ठीक है, आइए हम देखते हैं हमारा विकल्प नंबर इसमें सी सही हो जाएगा, यानी कि सिंधु नदी हमारी मानसरोवर झील से निकलती है। मानसरोवर झील हमारी कहाँ है? तिब्बत में। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। गोदावरी नदी, गोदावरी नदी जो है हमारी कहाँ से होकर बहती है? तो गोदावरी नदी पहला विकल्प हमारा है महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश, विकल्प नंबर बी हमारा है महाराष्ट्र, उड़ीसा व आंध्र प्रदेश, विकल्प नंबर सी हमारा है महाराष्ट्र, कर्नाटक व आंध्र प्रदेश, और विकल्प डी है हमारा महाराष्ट्र, कर्नाटक, उड़ीसा व आंध्र प्रदेश। इसमें हमें यह बताना है कि गोदावरी नदी हमारी कहाँ से होकर बहती है। इसमें हमारा विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश। यानी कि जो, जो विकल्प नंबर बी है हमारा, ये हमारी गोदावरी नदी उड़ीसा से नहीं बह के बहती है, यहाँ पर कर्नाटक में नहीं बहती है, और यहाँ पर कर्नाटक और उड़ीसा में नहीं बहती है, यानी कि महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश इस विकल्प में सही हो जाएगा, जो कि विकल्प नंबर ए है हमारा। आइए साथियों अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रायद्वीपीय पठार उपांत से नहीं मिलती? यानी कि कौन सी नदी है जो हमारे प्रायद्वीपीय पठार में नहीं मिलती है? तो विकल्प नंबर ए है हमारा यमुना, बी दामोदर, सी चंबल और डी हमारा है सोन।
तो इसमें हमारी यमुना नदी जो है वह प्रायद्वीपीय पठार उपांत से नहीं मिलती है, यानी कि विकल्प नंबर ए हमारा सही हो जाएगा, यमुना नदी। अगला प्रश्न हमारा है, इन पश्चिमी वाहिनी नदियों में कौन दो पर्वत श्रेणियों के बीच से बहती है? यदि आपने इस वीडियो को अच्छे से देखा होगा तो इसका उत्तर कर सकते हैं। तो साथियों, इसमें हमारा पहला विकल्प है शरावती नदी, विकल्प नंबर बी हमारा है नर्मदा, विकल्प नंबर सी हमारा है माही और विकल्प नंबर डी है हमारा साबरमती नदी। तो इसका विकल्प बी सही होगा, यानी कि नर्मदा नदी जो है वह दो पर्वत श्रेणियों के बीच में बहती है। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत में सबसे ऊंची ज्वारी ज्वार भित्त वाली नदी कौन सी है? यह प्रश्न हमारा, भारत में सबसे ऊंची ज्वारी और ज्वार भित्त वाली नदी कौन सी है? तो हम देखेंगे, हमारा विकल्प है ए जो है कावेरी, विकल्प नंबर बी हमारा है महानदी, विकल्प नंबर सी हमारा है हुगली और विकल्प नंबर डी हमारी है कृष्णा। तो सबसे ऊंची ज्वारी ज्वार भित्त वाली नदी हमारी जो है वह नदी जो है हुगली नदी है। सबसे ऊंची ज्वारी ज्वार भित्त वाली नदी हुगली नदी है। ठीक है साथियों, इसका विकल्प नंबर सी सही है। तो आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नदियों को जोड़ने की योजना का प्रस्ताव किसके शासनकाल में रखा गया? तो इसमें हमारा विकल्प नंबर ए है संयुक्त मोर्चा सरकार, राजभर सरकार, यूपीए सरकार या इनमें से कोई नहीं। साथियों, यदि वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ अवश्य ही शेयर करिएगा। इसमें हमारा आइए देखते हैं विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, यानी कि राजग सरकार जो थी इनके शासनकाल में नदियों की जोड़ने की योजना बनाई गई थी। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित नदियों में से कौन अपने मार्ग में परिवर्तन करने के लिए कुख्यात है? यह प्रश्न हमारा रिपीटेड है। जिन साथियों ने हमारा पुराना वीडियो देखा होगा तो वह इनका उत्तर आसानी से दे सकते हैं, यानी कि हमारा इसमें हो जाएगा विकल्प नंबर बी, यानी कि कोसी नदी जो है हमारे मार्ग परिवर्तन के लिए जानी जाती है, कुख्यात है। भारत में सबसे बड़ी नदी मुख किस नदी के मुख पर है? भारत में सबसे बड़ा नदी मुख किस नदी के मुख पर है?
तो साथियों, इसमें हमारा पहला विकल्प है गोदावरी, विकल्प नंबर बी हमारा है कृष्णा और विकल्प नंबर सी है हमारा भागीरथी और विकल्प नंबर डी हमारा है हुगली। तो इसमें हमारा विकल्प नंबर डी सही होगा, यानी कि हुगली नदी सबसे बड़ा नदी मुख पर है। ठीक है, आइए हम अपने लास्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। पंजाब के निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? तो पंजाब के निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण नदी हमें बताना है। तो हमारा विकल्प नंबर ए है सतलज, विकल्प नंबर बी हमारा है ब्यास और विकल्प सी है हमारा झेलम और विकल्प नंबर डी हमारा है सिंध। तो इसमें हमारा विकल्प डी सही होगा, यानी कि सिंधु नदी जो है वह पंजाब के निर्माण में महत्वपूर्ण नदी है, यानी कि पंजाब के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका सिंधु नदी की है। आशा करता हूँ साथियों यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ अवश्य ही शेयर करिए। धन्यवाद।